गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं प्रिया, गवर्नमेंट पॉलिटेक्निकल कॉलेज झुंझुनू से। आज का जो हमारा चैप्टर है ये power system second electrical third year का चैप्टर है। इस चैप्टर में, चैप्टर फर्स्ट में जिस टॉपिक के बारे में हम डिस्कस करेंगे वो टॉपिक है हमारा comparison of conductor material in overhead system, यानी कि सिरोपरी तंत्र में चालक धातु आयतन के आधार पर तुलना। हम जो हमारा एसी ट्रांसमिशन सिस्टम होता है उसमें हम अलग-अलग कंडीशन पे वॉल्यूम को कैलकुलेट करेंगे और इनका कंपैरिजन भी करेंगे। हम ये चाहते हैं कि हमारे जो ट्रांसमिशन सिस्टम है उसका, उसकी कॉस्ट कम रहे। उसकी कॉस्ट कब कम होगी? जब हमारे कंडक्टर का मटेरियल कम लगेगा। मटेरियल कब कम होगा? जब हमारा आयतन कम होगा, यानी कि जब हमारा वॉल्यूम कम होगा। तो हमें इनडायरेक्टली वॉल्यूम को कम करना है ताकि हमारी कॉस्ट कम हो जाए। तो हम अलग-अलग सिस्टम में देखेंगे, जैसे हमारा सिंगल फेज सिस्टम होता है, टू फेज होता है, थ्री फेज होता है, और इनमें भी अलग-अलग पार्ट्स होते हैं। तो हम अलग-अलग पार्ट का हम वॉल्यूम कैलकुलेट करेंगे और इनका आपस में कंपैरिजन करेंगे। उस बिहाफ पे हम कंक्लूजन निकालेंगे कि हमारा, अ, कौन से केस में, अ, वॉल्यूम है वो कम आ रहा है, जो कि हमारे लिए बेस्ट रहेगा। तो आज हम जिसका वॉल्यूम कैलकुलेट करेंगे वो है सिंगल फेज एसी सिस्टम। और सिंगल फेज एसी सिस्टम का जो फर्स्ट पार्ट रहेगा वो रहेगा single phase AC system with two wire. यहाँ पे हम, यहाँ पे आपको दिख भी रहा होगा, टॉपिक है हमारा एक कलीय द्वितार प्रत्यावर्ती धारा तंत्र, single phase two wire AC system. इसको हम कैलकुलेट करने से पहले, यानी कि वॉल्यूम को कैलकुलेट करने से पहले हम कुछ बेसिक हमारे पॉइंट्स हैं जिनके बारे में हमें पहले से ही नोट कर लेना होगा। उनके बिहाफ पे हम हर केस का वॉल्यूम कैलकुलेट करेंगे। जिसमें हमारा फर्स्ट पॉइंट ये लिखा हुआ है, प्रत्येक तंत्र के द्वारा संचरित शक्ति P है वो समान रहेगी, यानी कि कोई भी चाहे सिस्टम हो आपका, उसके अंदर जो भी हमारी पावर है वो सेम रहेगी। शक्ति संचरण की दूरी है, दूरी यानी कि हम दूरी को L कंसीडर करके चल रहे हैं, वो भी सेम रहेगी। पावर हमारी सेम रहेगी, लंबाई हमारी सेम रहेगी। सभी स्थितियों के लिए लाइन हानियाँ एक समान हो, कोई भी लाइन हो हमारी, हर लाइन में हानि है वो एक सेम रहेगी। एंड लास्ट है, प्रत्येक स्थिति में चालक व भू संपर्कित के मध्य अधिकतम विभव वीएम होगा।
ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है हमारे लिए कि हमारा जो चालक है और भू संपर्कित है, चालक और भू संपर्कित के मध्य अधिकतम जो वोल्टेज होगा वो हम वी एम कंसीडर करेंगे। तो हम इन चार पॉइंट्स जो हमने अभी देखे हैं इनको हम बेस मान के हमारा वॉल्यूम कैलकुलेट करेंगे। कोई भी केस हो यही पॉइंट उसमें अप्लाई होंगे। तो अब देखिए हम बात कर रहे हैं single phase two wire AC system. इस सिस्टम में आपको पता चल रहा होगा टू वायर, यानी कि हमारे पास दो वायर हैं और हमारा सिस्टम है वो एसी सिस्टम में हम ट्रांसमिशन कर रहे हैं। तो यहाँ पे डायग्राम देखिए आप 1.2 में, यहाँ पे एक सिस्टम बनाया गया है, एक सर्किट बनाया गया है जिसमें टू वायर हैं और एक पॉइंट को हमने अर्थ से कनेक्ट कर दिया है। तो हमने नंबर पॉइंट फोर्थ देखा था कि चालक और भू संपर्कित के मध्य अधिकतम वोल्टेज वी एम होगी, जो यहाँ पे आपको दिख रही है। जो सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है वो है आई वन. अब देखिए नेक्स्ट यहाँ पर कि जैसे ही हमें आ, हमारे पास अधिकतम वोल्टेज वी एम आ गई है, अब हमें वी आर एम एस की ज़रूरत होगी। हमें पता है वी आर एम एस होता है maximum voltage upon under root two. यहाँ पर हमारे पास मैक्सिमम वोल्टेज है वी एम और अंडर रूट टू, तो वी आर एम एस हो गया हमारा V M upon under root two. संचरित शक्ति पावर हमें पता है पी इक्वल्स टू होती है V R M S I cos phi, तो ये फॉर्मूला यहाँ पे हम पुट कर देंगे। उसके बाद में हमें इस फॉर्म जो हमने पी इक्वल्स टू निकाला था वहाँ से हम आई वन कैलकुलेट करेंगे। I one यहाँ पे केस फर्स्ट है, एज ए सिंबल की तरह हम इसको वन लेके चल रहे हैं। तो लोड धारा, धारा I one equals to P upon V M cos phi हमने कैलकुलेट कर लिया है। यहाँ पे वी आर एम एस की वैल्यू हमारे पास पहले से आ चुकी है V M upon under root two, तो हम यहाँ पे वी आर एम एस की जगह वैल्यू पुट कर देंगे। तो हमारा लोड करंट आएगी under root two P upon V M cos phi. अब हमें ज़रूरत है लाइन हानि की, यानी कि लॉसेज हमारे कितने हो रहे हैं लाइन के अंदर। तो हमने एक पॉइंट देखा था कि लॉस है वो सब लाइन में सेम होंगे, तो यहाँ पे हमारे पास टू वायर हैं तो लॉस भी दोनों वायर में होंगे। तो एक वायर में जो लॉस होता है वो होता है आई स्क्वायर आर. यहाँ पे दो वायर हैं तो क्या हो गया हमारा टू आई स्क्वायर आर. यहाँ पे फिर मैं बता रही हूँ वन है वो एज ए सिंबल हम यूज़ में ले रहे हैं। तो संपूर्ण लाइन हानियाँ डब्ल्यू बराबर two I one square R one.
अब हम क्या करेंगे, आई वन की वैल्यू पुट कर देंगे। आई वन की वैल्यू हमारे पास आ चुकी है पहले से ही, उसका हम अब यहाँ पे आई वन का स्क्वायर है तो हम इसका स्क्वायर कर देंगे और इंटू आर वन। अब हम स्क्वायर का जो अंडर जो हमारा ब्रैकेट है इसको हम सोल्व करेंगे। तो हमारे पास आया अंडर रूट टू का स्क्वायर होता है two P square upon V M square cos square phi, two से टू मल्टीप्लाई हो गया और हो गया four into R one. R one हमें पता है, जो हम बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग जो हमारी कोड 203 की बुक थी उसमें हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था प्रतिरोध, उसमें हमने देखा था प्रतिरोध किन किन कारकों पे डिपेंड करता है। तो एक फॉर्मूला हमारे पास जनरेट हुआ था, वो था R equals to rho L upon में ए। वो फॉर्मूला हम यहाँ पे पुट कर देंगे। यहाँ पे देखिए आर वन सिंबल लिया है क्योंकि हर वायर का अपना अपना प्रतिरोध है। रो एल मटेरियल सेम है, रो सेम रहेगा, लंबाई लाइन की सेम है, एरिया चेंज हो रहा है तो ए वन चेंज है। डब्ल्यू बराबर हमारे पास आ गया four P square rho L upon V M square cos square phi square A one. A one क्या है? अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। आर वन क्या है? प्रत्येक चालक का प्रतिरोध। अब हम बात करते हैं कि हमें वॉल्यूम निकालना है। ये चीज़ हमें पहले से पता होना चाहिए कि हमें वॉल्यूम निकालना है और वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है एरिया इंटू लेंथ। तो यहाँ पे हमें एरिया की ज़रूरत होगी, एल पहले से ही फिक्स है। तो एरिया के लिए हम क्या करेंगे, जो डब्लू है इसकी जो इक्वेशन में हमारे पास एरिया आया है तो यहाँ से हम ए वन निकाल लेंगे। ए वन हमने जैसे ही निकाला तो हमारा इक्वेशन बनी है four A four P square rho L upon V M square cos square phi W. अब हमें वॉल्यूम निकालना है तो हमने लिखा है आवश्यक चालक पदार्थ का आयतन। चालक का आयतन है two into A one L, क्योंकि यहाँ पे कितने चालक है हमारे पास, दो, तो वॉल्यूम भी हमें दो चालक का निकालना होगा। तो यहाँ पे यही इसमें वॉल्यूम निकालने में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ रहती है कि आपको पता होना चाहिए कि आपके पास चालक कितने हैं, उन्हीं के बिहाफ पे आपको लॉस निकालेंगे और उन्हीं के बिहाफ पे आप आयतन का फॉर्मूला लिखोगे। तो यहाँ पे हो गया टू इंटू ए वन की वैल्यू पुट कर दी है इंटू एल। जब हम इसको सोल्व करेंगे तो हमारे पास आया two upon cos square phi into four P square rho L square V M square W.
हमें पता है या फिर हमें, हमने अभी कैलकुलेट किया नहीं है, जब डीसी सिस्टम टू वायर होगा उस टाइम पे जो वॉल्यूम आएगा वो हमारा आएगा four P square rho L square V M square W, और उसको हमने एक कांस्टेंट का नाम दे दिया है जो हमारे के के बराबर होगा। तो हम इसकी जगह हम यहाँ पे के पुट कर देंगे और हमारा वॉल्यूम बन गया two upon cos square phi into K. तो हम जिस कंक्लूजन पे पहुँचे हैं वो ये है कि प्रत्यावर्ती धारा द्वितार तंत्र में चालक पदार्थ का आयतन देष्ट धारा द्वितार तंत्र की तुलना में two upon cos square phi गुना होता है। अगर डीसी के अंदर वॉल्यूम हमारा ये है तो इसमें कितना है, डीसी का two upon cos square phi गुना। ये हमने लास्ट में रिजल्ट निकाला है। इसी प्रकार हम जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है single phase two wire with mid point earthed. इसमें हमें दो वायर होंगे सेम पहले वाले की तरह, लेकिन मिड पॉइंट है वो अर्थिंग किया हुआ है। उस केस में हमें वॉल्यूम को कैलकुलेट करना होगा कि हम इस केस को भी लेके अगर वॉल्यूम कैलकुलेट करना चाहें तो हमारा वॉल्यूम क्या कम आता है या ज़्यादा आता है, कितना आता है, ये हमें जब हम पूरा सोल्व करेंगे तो हमें पता लग जाएगा। तो नेक्स्ट क्लास में हम इस केस के बारे में स्टडी करेंगे। इस बार हमने ये देखा है सिंगल फेज टू वायर का जब वॉल्यूम निकालते हैं तो कैसे निकलेगा और कितना हमारा आया है। तो इस टॉपिक में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि आपको वॉल्यूम जब निकालना होगा तो आपको डायग्राम बिल्कुल पता होना चाहिए, आपको पावर का पता होना चाहिए, लॉसेस का पता होना चाहिए कि कितने वायर हैं, कितने लॉस हो रहे हैं, और वॉल्यूम का फॉर्मूला पता होना चाहिए। उसके बिहाफ पे आप पूरा जो आपकी डेरिवेशन है उसको कर सकते हो बहुत ही आसानी से। तो हमारा ये रिजल्ट आ गया है। बाकी हम नेक्स्ट चैप्टर में उसमें सॉरी नेक्स्ट टॉपिक में देखेंगे। Thank you.